वियना में अध्ययन और कष्ट के वर्ष। मेरी माता का देहांत क्या हुआ, जैसे एक तरह से मेरे भाग्य का फैसला ही हो गया। उनकी बीमारी के अंतिम महीनों में मैं एकेडमी ऑफ फाइन आर्ट्स की प्रवेश परीक्षा देने गया था। रेखाचित्रों का भारी सा पैकेट पाकर मुझे विश्वास हुआ कि यह परीक्षा मुझे आसानी से पास कर लेनी चाहिए। रियालसूल में मैं रेखाचित्र की कक्षा में सर्वोत्तम विद्यार्थी था और तब से मैंने इस विषय में साधारण से कुछ अधिक प्रगति कर ली थी। इसलिए मैं अपने आप से प्रसन्न था और निश्चित सफलता की संभावना पर मुझे और भी गर्व और प्रसन्नता थी। मैं चित्रकला के स्थान पर रेखाचित्र में अधिक योग्य था। विशेषकर वास्तुकला के अंतर्गत रेखाचित्र की भिन्न भिन्न शाखाओं में मेरी अधिक गति थी। इसके साथ साथ वास्तुकला में मेरी रुचि निरंतर बढ़ रही थी। वियना में मेरे दो सप्ताह रहने के बाद तो यह रुचि जैसे तीव्र गति से बढ़ने लगी थी। मैं अभी सोलह वर्ष का भी नहीं था कि हाफ म्यूजियम की कला गैलरी में चित्रकलाओं का अध्ययन करने गया था, परंतु भवन की कलात्मकता ने ही जैसे मेरी रुचि को मोह लिया। अब प्रातः काल से देर रात तक मैं अपना सारा समय सार्वजनिक महत्व के भवनों को देखने में गुजार देता और इस प्रकार भवन ही अपने आप में मेरे आकर्षण का विशेष केंद्र बनते गए। मैं घंटों लगातार ओपेरा और पार्लियामेंट के सामने चकित सा खड़ा रहता। ऐसा लगता था जैसे संपूर्ण रिंग स्ट्रासे ने मुझे जादू में डाल दिया है। मुझे यह सुंदर रातों का एक मनमोहक दृश्य लगता था। अपनी प्रवेश परीक्षा का परिणाम सुनने के लिए मैं इस सुंदर शहर में दोबारा आया था और मुझे पूरा भरोसा था कि मैं उत्तीर्ण हो हो जाऊंगा। मुझे अपनी सफलता का इतना अधिक विश्वास था कि जब मुझे यह खबर सुनाई गई कि मैं फेल हो गया हूँ तो ऐसा लगा जैसे मुझ पर बिजली टूट पड़ी हो। मैं रेक्टर से मिलने गया और उससे कारण बताने के लिए कहा कि मुझे सामान्य स्कूल ऑफ पेंटिंग में विद्यार्थी के रूप में क्यों नहीं लिया गया। यह स्कूल एकेडमी का ही एक भाग था। प्रथम तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि यह कैसे हो सकता था, पर यह देखकर मैं तो कभी वास्तुकला की पाठशाला में नहीं जाता और न ही मैंने वास्तुकला रूपांकन में कोई शिक्षा प्राप्त की थी। बात कुछ कुछ मेरी समझ में आ गई। जब मैंने शीलर प्लॉट्स पर स्थित हैंसन पैलेस को छोड़ा तो मेरा दिल टूटा हुआ था। युवा काल में मैंने पहली बार अपने आप को इतना निराश पाया। अब तक मैं अपने योग्यताओं के बारे में सुनता रहा था, परंतु अब मुझे लगा कि वह एक झूठा भ्रम था। इससे काफ़ी समय से शिकार हुआ मेरा दोहरेपन का पर्दा खुल गया। परंतु इसके बाद मैं यह नहीं बता सकता था कि यह सब क्यों हो हो रहा है और कैसे हुआ। कुछ दिनों में ही मुझे आभास हुआ कि मुझे वास्तुकार बनना चाहिए, पर यह रास्ता बहुत कठिन था। रियालशुल में कुछ विषयों की उपेक्षा और अवहेलना करने का मुझे अब बहुत पछतावा होने लगा। एकेडमी के स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर में विषयों को लेने से पहले टेक्निकल बिल्डिंग स्कूल में पढ़ना ज़रूरी था, पर इस स्कूल में प्रवेश पाने के लिए मिडिल स्कूल का अनुमति प्रमाण पत्र होना एक अनिवार्य अर्हता थी और मेरे पास यह भी नहीं था। मानवीय मानदंडों के अनुसार चित्रकला में प्रशिक्षण पाने का मेरा स्वप्न अब संभावनाओं से परे लगता था। माता की मृत्यु के बाद मैं तीसरी बार वियना आया। इस भ्रमण को तो अब कई वर्षों तक चलना ही निश्चित था। समय बीतने पर मैंने एक बार फिर अपने पुराने संकल्प को और दृढ़ दृढ़ता को बटोर लिया। धीरे धीरे मेरा पूर्व विश्वास लौट आया और फिर मेरा मन ध्येय पर टिकने लगा। अब मैंने निश्चय कर लिया था कि मैं एक वास्तुकार ही बनूँगा। मुझे स्पष्ट हो गया कि वस्तुतः जीवन की राह में आने वाले मुश्किलों को साहस से जीतना चाहिए। इन कठिनाइयों पर विजय पाने के लिए मैं दृढ़ प्रतिज्ञ था। मेरे पिता का चित्र हमेशा मेरे सामने आता रहता था, जो एक गरीब मोची का बेटा था, पर जिसने अपने ही प्रयासों से सरकारी नौकरी प्राप्त कर ली थी। मेरी पहल तो अच्छी हुई थी और संघर्ष करने की मेरी संभावनाएँ भी बेहतर थी, परंतु उस समय मेरा जीवन एक कठिन परीक्षा से गुजर रहा था। मुझे विधाता की क्रूरता साफ नजर आती थी। ऐसे लगता था कि जैसे भाग्य की देवी ने मुझे अपने हाथों से जकड़ लिया हो और अक्सर कुचल डालने की धमकी दे रही हो। परंतु जैसे जैसे मेरी मुश्किलें बढ़ती गईं वैसे वैसे मेरा इरादा भी पक्का होता गया और अंत में मेरे विश्वास की जीत हुई।
मैं अपने जीवन के इस चरण का आभारी हूँ, क्योंकि इस समय से ही मैं अधिक से अधिक मजबूत होता गया और इतना अधिक शक्तिशाली बन गया जैसे कि आज मैं आप लोगों के सामने हूँ। मैं तो जीवन की कठोर परिस्थितियों के प्रति अपना और भी अधिक आभार प्रकट करता हूँ, क्योंकि इनकी कृपा से मैं जीवन में आराम के खोखलेपन से मुक्त हो सका। वस्तुतः मैं समझता हूँ कि एक माँ का दुलार अवश्य मुझसे छीन लिया गया, परंतु मुझे जिन प्रतिकूल परिस्थितियों को सौंप दिया गया, वह एक प्रकार से मेरी नई माँ थी। मैंने इसे दुर्भाग्य समझकर इसके विरुद्ध विद्रोह भले ही किया, परंतु वास्तव में मैं बड़ा कृतज्ञ हूँ कि मुझे दीनता और गरीबों में धकेल दिया गया और इस तरह मुझे मालूम हो गया कि जीवन में मुझे किस प्रकार से संघर्ष करना है। इस काल में ही मुझे उन संकटों की पहचान हुई जिनकी अब तक न तो मुझे कोई जानकारी थी और न ही मुझे मालूम था कि उनका अस्तित्व जर्मन लोगों के लिए कितना भाग्यवान होगा, कितना भयावह था। ये दो संकट थे, मार्क्सवाद और यहूदीवाद। बहुत से लोगों के लिए वियना के नाम का अर्थ है निष्कपट उल्लास या प्रसन्न जीवन के लिए सुखद स्थान। खेद है, वियना में बिताया यह समय मेरे जीवन का सबसे अधिक उदासीनता का समय था। आज भी उसकी स्मृति मुझे अत्यंत उदासीन बना देती है। फेसियन कस्बे में किस प्रकार मैंने गरीबी के पाँच साल बिताए और उन पाँच वर्षों में किस कठिनाई से मैं अपनी आजीविका कमाता था, यह सब बड़ा ही दुखद है। मैं पहले दैनिक श्रमिक के रूप में और फिर लघु चित्रों का निर्माता चित्रकार के रूप में जीवन जीता था। यह दोनों धंधे बहुत कम आय वाले थे। इनसे होने वाली आय से तो मेरी भूख भी पूरी तरह से नहीं मिट पाती थी। अब मैं क्या करूँ? यह भूख तो मेरे जीवन की स्थायी साथी बन गई, जिसने मुझे कभी भी नहीं छोड़ा। मेरी हर आवश्यकता के साथ जुड़ी हुई थी। मेरे लिए पुस्तक खरीदने का अर्थ था आने वाले दिनों में भूखा रहना। फैसियन जाति के एक व्यक्ति से मेरी मित्रता हो गई। इस बेदर्द मित्र के साथ मेरा हमेशा झगड़ा होता रहता था, परंतु फिर भी उस दौरान इस मित्र से मैंने जितना सीखा उतना पहले कभी नहीं सीखा। मैं आपको फैसियन लोगों के बारे में बता दूँ। फैसियन लोग पौराणिक लोग होते थे, जिनका उल्लेख आपको होमर के ओडिसी नामक महाकाव्य में मिलेगा।
कभी वास्तुकला के अध्ययन के लिए तो कभी संगीत समारोह में जाने के लिए और फिर कभी पुस्तकें खरीदने के लिए मुझे गरीब भूखा रहना पड़ता था। इन तीनों के अतिरिक्त मुझे जीवन में और कुछ अच्छा नहीं लगता था। मैंने उन दिनों बहुत बड़ा और पढ़ने के बाद उन पर गंभीरता से मनन करा। काम करने के बाद जितना समय बचता था, मैं निष्ठापूर्वक अध्ययन करता था। इस तरह कुछ ही वर्ष में मैंने ज्ञान का वृहद भंडार एकत्रित कर लिया था, जो आज भी मेरे लिए लाभप्रद है। इस अवधि में इससे भी बढ़कर मुझे यह लाभ हुआ कि उन वर्षों में मेरे मस्तिष्क में जीवन और संसार के प्रति एक निश्चित दृष्टिकोण स्थिर हो गया और यह उस समय मेरे आचरण को स्थायी आधार बन बन गए। यह मेरे आचरण के स्थायी आधार बन गए। तब से इस आधार में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। आज मेरा पक्का विश्वास है कि सामान्यतया यौवन में ही रचनात्मक विचारों का आधार तैयार होता है, चाहे वे विचार कैसे भी और क्यों न हो। मैं आयु की बुद्धिमत्ता और यौवन की रचनात्मकता के प्रतिभा में अंतर करता हूँ। आयु की बुद्धिमत्ता अधिक गहराई और दूरदर्शिता से पैदा होती है, जो लंबे जीवन के अनुभवों पर आधारित होती है, जबकि यौवन की प्रतिभा विचारों और धारणाओं के असीम शक्ति से अंकुरित होती है, परंतु जिन्हें आधिक्य के कारण व्यवहार में नहीं लाया जा सकता था। यह भविष्य के लिए भवन सामग्री और योजनाएँ उपलब्ध करवाती है। यदि वर्षों के बुद्धिमत्ता ने यौवन की रचनात्मकता प्रतिभा को नहीं बुझा दिया तो उनसे ही आयु के पत्थर लेकर इमारत का निर्माण होता है। मैंने अपने माता पिता के साथ घर पर जितना जीवन बिताया था, वह दूसरों से भिन्न था। मैंने भविष्य की ओर बिना किसी शंका के देखा और मुझे ऐसा नहीं लगा कि मुझे किसी सामाजिक समस्या का सामना करना पड़ेगा। जिन लोगों के साथ मैंने अपने यौवन के दिन बिताए थे, वे लघु बुजुर्वा वर्ग के लोग थे। यह एक ऐसी दुनिया थी जिसका शारीरिक श्रम पर निर्भर रहने वाले सच्चे मजदूर वर्ग की दुनिया से कोई संबंध नहीं था। चाहे यह कुछ अजीब सा लगे, परंतु यह सत्य है कि आर्थिक दृष्टि से बेहतर लोगों को शारीरिक श्रम करने वाले मजदूरों से विलग करने वाली समस्या को जितना लोग समझते हैं, वह उससे कहीं ज़्यादा गहरी है।
इस विभाजन का कारण, जिसे हम शत्रुता भी कह सकते हैं, यह है कि समाज का एक वर्ग जो शारीरिक स्तर पर अधिक ऊपर उभरा हुआ हो, इस भय से ग्रस्त होता है कि कहीं वह फिर से पुरानी हालत में न पहुँच जाए या कहीं अन्य श्रमिकों के साथ उसे वर्गीकृत न कर दिया जाए। इसके अतिरिक्त उस निम्न वर्ग की सांस्कृतिक दरिद्रता उन्हें एक दूसरे से अभद्र तौर तरीकों से मेल मिलाप बढ़ाने में एक प्रतिरोध उत्पन्न करती है। यही कारण है कि जो लोग सामाजिक सोपान के केवल प्रथम चरण में होते हैं, वे सांस्कृतिक जीवन के जिस स्तर से गुजरे होते हैं, उसी स्तर के लोगों के साथ मजबूरी से संबंध रखना और उन्हें असहनीय हो जाता है। यहाँ यह उल्लेखनीय है कि अक्सर उद्धत लोगों की तुलना में दूसरे लोग, जिन्हें वास्तव में अन्य वर्ग कहा जा सकता है, निम्नतम सामाजिक स्तर पर रहने वाले लोगों के साथ जल्दी घुल मिल जाते हैं। उद्धत शब्द से मेरा अभिप्राय उस प्रत्येक व्यक्ति से है जो अपने प्रयत्नों से उस सामाजिक स्तर से ऊपर उठ गया हो जिससे वह पहले संबंधित था। वस्तुतः ऐसा व्यक्ति जिस कड़े संघर्ष से गुजरा होता है, वह संघर्ष उसकी सामान्य मानवीय सहानुभूति को नष्ट कर देता है। अपने अस्तित्व के लिए किया गया उसका सफल संघर्ष पीछे रह गए दिनों के प्रति उसकी संवेदनशीलता का नाश कर देता है। इस दृष्टि से भाग्य ने मुझ पर कृपा की। परिस्थितियों ने मुझे गरीबी और आर्थिक असुरक्षा की उस दुनिया में फिर धकेल दिया जिससे पहले मेरे पिता उभर कर ऊपर आ गए थे, और इस तरह संकुचित, महत्वहीन और बुजुर्वा शिक्षा के पर्दे मेरी आँखों से उतर गए। अब पहली बार मैं लोगों को पहचानने लगा और मैंने खोखले चेहरे या पार्श्विक आचरण वाले लोगों के बाहरी व्यवहार और आंतरिक स्वभाव के बीच अंतर देखना सीख लिया। शताब्दी के प्रारंभ में वियना उन शहरों की गिनती में पहुँच गया जहाँ सामाजिक परिस्थितियाँ अन्यायपूर्ण थी। वहाँ एक ओर चौंधियाने वाली अमीरी थी तो दूसरी ओर घृणास्पद लाचारी की भयानक विषमता मौजूद थी। शहर में साम्राज्यवाद की धड़कनें सर्वत्र महसूस होती थी। इस शहर की आबादी पाँच करोड़ थी। बहुजातियों से बने इस राज्य के अपने ही ठाट बाट थे। फोर्ट की चौंधियाने वाली चमक संपूर्ण विश्व के राज्यों के वाणिज्य और प्रतिभा के लिए चुंबक थी। निजी स्वार्थों की पूर्ति के लिए हैब्सबर्ग राजतंत्र के सब शक्तियों के केंद्रीकरण की पुश्तैनी नीति ने इस आकर्षण को और भी प्रखर रूप दे दिया था। वस्तुतः विभिन्न राष्ट्रीयताओं की खिचड़ी को संगठित करने के लिए केंद्रीकरण की नीति बहुत ज़रूरी थी, परंतु इसका परिणाम यह हुआ कि पूरा ही, पूरा शहर ही उच्च अधिकारियों का अभूतपूर्ण जमघट हो गया। इस प्रकार यह नगर एक ही समय में महानगर और शाही निवास बन गया। वियना डेनुबियन राजतंत्र का केवल राजनीतिक और बौद्धिक केंद्र ही नहीं था, अपितु यह एक संपन्न व्यापारिक केंद्र भी था। उच्च स्तर के सैनिक अधिकारियों, कलाकारों और वैज्ञानिकों के झुंडों के साथ व्यापारियों, उद्यमियों और श्रमिकों का भी बहुत बड़ा जमघट इस नगर में मौजूद रहता था। इस प्रकार एक ओर अभिजात एवं व्यापारी वर्ग की संपदा और दूसरी ओर श्रमिक वर्ग की गरीबी आमने सामने थी। रिंग स्ट्रासे पर महलों के सामने हज़ारों बेकार आवास घूमते रहते थे, बेकार आवारा घूमते रहते थे और पुराने ऑस्ट्रिया ट्रैम्फिलिस के नीचे असंख्य बेघरबार लोग नहरों की गंदगी और अंधेरे में पड़े रहते थे। जर्मनी में वियना से बेहतर कोई दूसरा शायद शहर ही आबाद हुआ हो, जहाँ सामाजिक समस्या का अध्ययन किया जा सके। यहाँ मैं इस भ्रम के प्रति चेतावनी देना चाहता हूँ कि इस समस्या का समाधान ऊपर से नीचे को किया जा सकता है। जो व्यक्ति कभी पीड़ा देने वाले नाग के पंजे में न फंसा हो, वह उसके दंश की पीड़ा को कभी नहीं जान सकता। इस प्रकार भोगे अनुभव के सिवाय किसी अन्य विधि से इस समस्या के अध्ययन के प्रयास के परिणाम केवल खोखले और भावनात्मक भ्रांतियाँ पैदा करने वाले ही हो सकते हैं। दोनों ही परिणाम हानिकारक हैं। पहला इसलिए क्योंकि वह क्योंकि वह प्रश्न की जड़ तक कभी पहुँचा ही नहीं, और दूसरा इसलिए कि वह प्रश्न कि वह प्रश्न की पूरी तरह अवहेलना करता है। मुझे मालूम नहीं कि इन दोनों में कौन सी भ्रांति अधिक हानिकारक है। सामाजिक मुसीबत की अवहेलना करना, जैसे कि अधिकतर वे लोग करते हैं जिन पर भाग्य की कृपा होती है, और वे लोग जो अपनी नैतिक शक्ति के सहारे सामाजिक स्तर में आगे बढ़ आए हैं। ये लोग प्रायः अपनी अप्रिय उपेक्षा को विनम्रता और त्यागशीलता का नाम देकर दानी होने का ढोंग करते हैं और लोगों के साथ सहानुभूति दिखाकर अपने आप पर गर्व करते हैं। ऐसे लोग वास्तव में अधिक पापी होते हैं।
इन लोगों को अभाव की स्वाभाविक और सही जानकारी न होने के कारण अपने इस पाप की स्वयं अनुभूति नहीं होती है और समय बीतने पर वे यह जानकर चकित होते हैं कि जिस सामाजिक चेतना को लाने का उन्हें इतना अधिक गर्व था, उसका कोई परिणाम ही नहीं निकलता है। और फिर जब उनकी अच्छी भावनाओं का प्रतिरोध होता है, तब वे दूसरे लोगों की अकृतज्ञता की चर्चा करते हैं। ऐसे लोगों को धीमे से समझ में आता है कि यहाँ केवल सामाजिक गतिविधियों का कोई स्थान नहीं है और किसी कृतज्ञता की कोई संभावना नहीं हो सकती, क्योंकि इस संदर्भ में यहाँ उपकार बांटने का कोई प्रश्न उत्पन्न ही नहीं होता है, बल्कि अवश्यमेव प्रतिकारी न्याय की बात होती है। मैं ऊपर कहे तरीके से सामाजिक प्रश्न के अध्ययन की प्रवृत्ति से बच गया, क्योंकि मुझे गरीबी से ग्रस्त लोगों के बीच रहने के लिए मजबूर होना पड़ा था। इसलिए यह प्रश्न समस्या के वस्तुगत दृष्टि से अध्ययन करने का नहीं था, बल्कि यह जांचना था कि इस पर, इसका मुझ पर क्या प्रभाव पड़ता है। खरगोश भले ही आग से बचकर आया हो, परंतु उसके इस अनुभव को आग के लिए हानि रहित होने का प्रमाण तो नहीं समझना चाहिए। आज जब मैं उस समय ग्रहण किए गए प्रभावों के सिलसिले को स्मरण करने का प्रयास करता हूँ तो मुझे लगता है कि उनकी धूमिल सी याद मेरे पास है। यहाँ मैं केवल उन अधिक महत्वपूर्ण अनुभवों का उल्लेख करूँगा जिन्होंने मुझे व्यक्तिगत रूप से प्रभावित किया है और प्रायः मुझे विचलित भी किया है। इसके अतिरिक्त मैं उन कुछ शिक्षाओं का भी वर्णन करूँगा जो मैंने इस अनुभव से ग्रहण की है। उन दिनों कोई भी काम पाना कठिन बात नहीं थी, क्योंकि मुझे किसी प्रशिक्षण उम्मीदवार के रूप में तो काम ढूंढना नहीं था। वस्तुतः मैं तो बेकार होने के कारण कोई भी काम करने के लिए तैयार था ताकि मुझे रोटी मिल सके। इसलिए मेरी स्थिति तो उन प्रवासियों की सी थी जो अपने पाँव से यूरोप की धूल इसलिए छानते हैं ताकि वे नई दुनिया में नए अस्तित्व की नींव दृढ़ विश्वास के साथ रख सकें और साथ ही अपने लिए नया घर बना सकें। ऐसे लोग वर्ग, जाति, परिवेश और परंपरा से जुड़े सभी पूर्वाग्रहों से मुक्त होकर उपलब्ध किसी भी काम को करने के लिए तैयार रहते हैं। कोई भी सेवा करने को तत्पर रहते हैं। उनके मन में यह धारणा होती है कि ईमानदारी से काम करने में कोई अपमान नहीं होता, चाहे वह काम किसी भी तरह का क्यों न हो। इसलिए मैं इसलिए मैंने नई दुनिया में प्रवेश करने का फैसला लेकर जीवन में आगे बढ़ने का संकल्प कर लिया। मुझे जल्दी ही महसूस हुआ कि कुछ काम जल्दी मिल जाते हैं, पर साथ ही मुझे यह भी पता चला कि जल्दी से मिलने वाले काम ख़त्म भी जल्दी और आसानी से हो जाते हैं। उन दिनों दैनिक आजीविका के निरंतर मिलने, निरंतर मिलते रहने की संभावना मुझे धूमिल लग रही थी। वस्तुतः यह मेरे नए जीवन का अत्यंत दुखद समय था, जिसमें मैंने अभी प्रवेश किया था। उन दिनों वियना में प्रशिक्षित श्रमिक को बार बार और अधिक समय तक भले ही बेकार नहीं रहना पड़ता था जितना कि अप्रशिक्षित श्रमिक को, परंतु फिर भी प्रशिक्षित श्रमिक को भी कई बार उसी तरह की स्थिति का सामना करना पड़ता था, क्योंकि बाजार में कम मांग की वजह से बेकार रहकर भूखे मरने की उसकी स्थिति भले ही न होती हो, परंतु हड़ताल या तालाबंदी के कारण उसे भी कभी कभी रोजी रोटी के लाले पड़ जाते थे। उस समय संपूर्ण सामाजिक आर्थिक व्यवस्था का कटु सत्य यह था कि सभी के लिए दैनिक आजीविका कमाने की अनिश्चितता हमेशा बनी रहती थी। गाँव का लड़का जो शहर में आता है, वहाँ की आराम की ज़िंदगी से आकर्षित होता है। यह सच भी हो सकता है कि उसे कम घंटे काम करना पड़ता है, विशेषकर बड़े शहरों की लुभावनी चमक दमक से तो गाँव का आदमी गाँव की अपेक्षा शहर से बहुत ही प्रभावित होता है। गाँव में क्योंकि वह नियमित मजदूरी कमाने का आदी होता है, इसलिए जब तक उसे नई नौकरी नहीं मिलती वह पहली को नहीं छोड़ता। फिर ग्रामों में खेतिहर मजदूरों की भी कमी होती है। इसका अर्थ यह कदापि नहीं है कि शहर में आकर काम करने वाले युवक ग्राम में खेती का काम करने वाले युवकों से बेहतर या ताकतवर नहीं होते। उल्टे कई बार तो यह देखा गया है कि केवल हष्ट-पुष्ट, मेहनती और शक्तिशाली ही गाँव छोड़कर शहरों में आते हैं। मैं इन प्रवासियों में केवल उनको ही शामिल नहीं करता जो अमेरिका चले जाते हैं, बल्कि नौकरी के इच्छुक वे युवक भी इनमें शामिल हैं जो अपने स्थान ग्राम को छोड़कर शहर जाने का निर्णय करते हैं और वहाँ अजनबी बन जाते हैं। वह अनिश्चित भाग्य का जोखिम उठाने के लिए तैयार नहीं होता है और कुछ दिनों तक तो यदि नौकरी न मिले अथवा जल्दी छूट जाए तो मामला बहुत ही दुखद होता है। नया काम पाना वह भी विशेषकर सर्दियों में अक्सर कठिन और कभी कभी असंभव भी हो जाता है। कुछ सप्ताह तक तो बेकार ज़िंदगी चल सकती है, क्योंकि बेकार मजदूर को अपने श्रमिक संघ से बेरोजगारी भत्ता मिलता रहता है और उसका काम चलता रहता है। परंतु जब उसका अपना धन समाप्त हो जाता है और लंबी बेकारी की वजह से श्रमिक संघ द्वारा दिया जाने वाला बेरोजगारी भत्ता भी बंद हो जाता है तो असली मुसीबत शुरू होती है। तब वह आवारा घूमता है और भूखे मरता है। उस स्थिति में वह या तो अपने सामान को बेचता है या गिरवी रखता है। उसके तन के कपड़े चीथड़े बन जाते हैं। भूख और गरीबी से उसका चेहरा दयनीय हो जाता है। तब वह ऐसे सामाजिक स्तर पर उतर आता है कि हर वर्ग के इंसानों से मिलना आरंभ कर देता है। शारीरिक पीड़ा के साथ साथ उसका मस्तिष्क भी विष से भर जाता है। तब उसके पास सोने के लिए जगह नहीं होती और जैसा आमतौर पर होता है सर्दी में तो यह स्थिति काफ़ी पीड़ादायक हो जाती है। अंत में उसे काम मिल जाता है, पर वही पुरानी कहानी फिर से दोहराई जाती है। यह सब फिर से दूसरी बार होता है। ऐसा फिर तीसरी बार भी होता है और संभवतः तब हालत काफ़ी बिगड़ जाती है। धीरे धीरे वह अपनी निरंतर असुरक्षा के कारण अपने प्रति उदासीन हो जाता है और अंत में वह इसका अभ्यासी भी हो जाता है। इस तरह से एक मेहनती और ईमानदार आदमी का जीवन के प्रति संपूर्ण दृष्टिकोण उदासीनता का सा हो जाता है। धीरे धीरे वह चरित्रहीन लोगों की संगति में पड़ जाता है और वे अपने अधम स्वार्थों के लिए उसका बार बार दुरुपयोग करते हैं। इस सब में उसका कोई दोष नहीं होता, क्योंकि वह बुराइयों के प्रति भी उदासीन हो जाता है। स्थिति यह हो जाती है कि जिस हड़ताल में वह भाग लेता है, वह उस हड़ताल के उद्देश्य की चिंता ही नहीं करता। वह यह नहीं सोचता कि वह हड़ताल उसके आर्थिक हितों की रक्षा के लिए है या नहीं। चाहे हड़ताल में शामिल होना उसके स्वभाव के अनुकूल भी हो तो भी वह सिर्फ उदासीनता से ही उसमें सम्मिलित होता है। मैंने अपनी आँखों से ऐसे हजारों मामले देखे हैं जो इस प्रक्रिया के सजीव उदाहरण हैं। जितना ज़्यादा मैं इन्हें देखता हूँ, बड़े शहरों के प्रति मेरी घृणा उतनी ही बढ़ती गई। जो शहर इतनी तीव्रता से लोगों को आकर्षित करता है, वही अंत में उन्हें निर्दय, निर्दयता से तोड़ कर रख देता है। जब वे शुरू शुरू में शहर में आते हैं तो उनका घर वालों से संपर्क बना रहता है, पर जब वे यहाँ स्थायी रूप से रहने लग जाते हैं तो गाँव से उनके सारे रिश्ते टूट जाते हैं।
मुझे महानगर के जीवन में ऐसी ही गंभीर परिस्थितियों का बोझ उठाना पड़ा। मुझे ऐसा लगा कि जैसे भाग्य मेरे साथ खेल ही खेल रहा है। मैंने इसका प्रभाव अपनी आत्मा पर भी अनुभव किया। एक बात तो उभर कर बिल्कुल स्पष्ट हो गई कि काम से अचानक बेकारी, बेकारी से काम और फिर बेका, बेकारी, ऐसे आय और व्यय में बहुत उतार चढ़ाव आते रहने से मितव्ययिता और सूझबूझ से खर्च करने की आदत ही छूट गई। शरीर भोजन करने और भूखे रहने के प्रत्यावर्तन का आभासी हो जाता है, अभ्यासी हो जाता है। अच्छे दिनों में भी जब पुनः रोजगार मिल जाता है तो नियंत्रित तरीके से धन खर्च करने की आदत छूमंतर हो जाती है। इसका कारण यह है कि बेरोजगारी में श्रमिक को जिन वंचनाओं को सहन करना पड़ता है, उनकी मनोवैज्ञानिक रूप से क्षतिपूर्ति निरंतर उन मानसिक मरीचिकाओं से होती है जी भरकर खाते समय जिनके हाथ वह अपने होने की कल्पना करता है। उसका वह स्वप्न इस इच्छा में और इच्छा एक दूषित आवेग में बदल जाती है। यह आवेग धंधे से वेतन मिलने पर संयम के सभी बंधनों को तोड़ डालता है। इसलिए जब पुनः काम मिलता है तो वह अपनी आमदनी को नियंत्रित तरीके से व्यय करना भूल जाता है और भविष्य की चिंता किए बिना अंधाधुंध व्यय करता है। इस प्रकार व्यय के बुद्धिसंगत नियोजन ने नियोजन न होने से उसके साप्ताहिक घरेलू बजट में अव्यवस्था उत्पन्न हो जाती है, जिस स्थिति का अभी मैंने उल्लेख किया है। जब वह पहली बार घटती है तो आमदनी सात दिन के बजाय केवल पाँच दिन ही चलती है, लेकिन दोबारा ऐसा अवसर आने पर केवल तीन दिन ही चलती है। अंततः वह स्थिति भी आ जाती है जब पूरे सप्ताह की आय आय केवल एक दिन में ही चल पाती है और यदि आदत नहीं बदली तो पूरे सप्ताह की आय एक रात में मौज मस्ती में ही समाप्त हो जाती है। इन श्रमिकों के घर पर अक्सर पत्नी और बच्चे होते हैं और अधिकतर मामलों में ऐसा होता है कि वे एक विशेष प्रकार के रहन सहन के आदी हो जाते हैं, विशेषकर जहाँ पुरुष पत्नी और बच्चे प्रेम से रहते हैं। उनके लिए अच्छे से अच्छे सुख के साधन जुटाना चाहता है और अपनी रुचियों के अनुसार उन्हें रखना चाहता है, जहाँ वहाँ वे सब मिलकर सप्ताह की आय को दो तीन दिन में ही खर्च कर डालते हैं। जब तक पैसा चलता है परिवार के सदस्य मिलकर खाते पीते हैं और सप्ताह के शेष दिन में इकट्ठे भूखे रहते हैं। तब पत्नी आंख बचाकर पड़ोस में घूमना शुरू कर देती है। कमी के दिनों में घर को चलाने के लिए कुछ उधार लाती है। दुकानदार से थोड़ा बहुत सामान खरीद लाने के लिए उधार बढ़ना पड़ता है। जब वे दोपहर का भोजन करने के लिए इकट्ठे बैठते हैं तो मेज पर खाने के लिए एक ही वस्तु होती है और अक्सर तो कुछ भी नहीं होता है। वे आने वाले उस दिन की प्रतीक्षा करते हैं जब वेतन मिलेगा। उसकी चर्चा करते हैं, योजनाएँ बनाते हैं और भूखे होते हैं तथा आने वाले समय से जी भरकर खाने के स्वप्न देखते हैं। इस तरह छोटे बच्चे अपने बचपन के दिनों में ही लाचारी और दीनता से परिचित हो जाते हैं। विपत्ति की चरम सीमा तो तब होती है जब पति सप्ताह के प्रारंभ से ही मनमानी करता है तथा पत्नी बच्चों की शपथ देकर उसका विरोध करती है। तब कलह शुरू हो जाती है। पति पत्नी के लिए अजनबी बनकर मदिरापान करता है। दोनों में परस्पर मनमुटाव बढ़ जाता है। प्रत्येक शनिवार को वह शराब पीकर आता है। पत्नी अपने और बच्चों के लिए वेतन वाले दिन कुछ शिलिंग पाने के लिए पति की तलाश करती है। वह कभी फैक्ट्री में और कभी सड़कों पर भटकती फिरती है। अंततः रविवार अथवा सोमवार को जब वह पुरुष खाली हाथ घर लौटता है तो दृश्य बड़ा दर्दनाक होता है। इतना भयानक कि भगवान से दया की भीख मांग मांगी जाती है। मैंने ऐसे सैकड़ों मामले व्यवहारिक रूप से देखे हैं। मैं पहले तो उदास और निराश हो जाता था, लेकिन बाद में उनके दुर्भाग्य की सारी कहानी समझने लगा। मैं जानने लगा कि उसके मूल कारण क्या थे। वे अपनी ही बुरी आदतों के शिकार थे। एक बात और, उन दिनों मकानों की बहुत परेशानी थी। वियना के मजदूर बड़ी गंदी बस्तियों में रहते थे। मेरा दिल आज भी यह सोचकर कांप जाता है कि लोग किस तरह से रैन बसेरों और गंदी बस्तियों में रहते थे, जो गंदगी, अंधकार और अनैतिकता के घृणित अड्डे थे। तब क्या होगा जब एक दिन दीनता की गुफाओं से मुक्त हुए यह दासों के झुंड अपने संभ्रांत साथियों पर टूट पड़ेंगे। संभवतः अमीर व्यक्तियों ने ऐसी संभावना के बारे में कभी सोचा ही नहीं। उन्होंने कभी इस ओर ध्यान ही नहीं दिया कि ये सब चीज़ें भी हो सकती हैं। अपनी मानवीय सूझबूझ के अभाव में उन्हें कभी अनुमान ही नहीं हुआ कि यदि इन परिस्थितियों को समय पर बदला न गया तो भाग्य कभी न कभी अपना बदला अवश्य लेगा। आज मैं विधाता का हृदय से धन्यवाद करता हूँ कि उसने मुझे इस स्कूल में भेजा। यहाँ मैं उन बातों में रुचि लेने से इनकार नहीं कर सकता था जो मुझे अच्छी नहीं लगती थी। इस स्कूल ने मुझे एक बड़ा उपयोगी पाठ पढ़ाया। तब मैं जिन लोगों के बीच में रहता था, कहीं वे पूरी तरह निराश न हों, इसलिए एक ओर मैं उनके जीवन के बाहरी मुखौटों से जुड़ा रहा और दूसरी ओर उन कारणों को खोजने में लगा रहा जो उनकी इस दशा के लिए उत्तरदायी थे। तब मैं बिना निराश हुए केवल उनके लिए सब कुछ सहन कर लेता था, जो इंसान होकर भी इंसान नहीं थे, बल्कि घृणित कानूनों के शिकार थे। वे दुर्भाग्य, गंदगी, बाहरी अपमान और दीनता में जन्मे थे। परिस्थितियों के दबावे में उपजे उन अपमानित प्राणियों को देखकर अब मुझे भावनात्मक संवेदना नहीं होती थी, क्योंकि मैं स्वयं ऐसी कठिन परिस्थितियों से गुजर चुका था। वैसे भी उनके संबंध में भावनात्मक दृष्टिकोण को अपनाना एक गलत बात होगी। उन उन्हीं दिनों मैंने अनुभव किया कि ऐसी परिस्थितियों में सुधार लाने के दो ही रास्ते हो सकते हैं। पहला रास्ता जनता में सामाजिक दायित्वों की गहन भावना को उत्पन्न करके सामाजिक विकास की मौलिक स्थितियों को स्थापित करना और दूसरा रास्ता जिन बुराइयों का सुधार संभव नहीं है, उनकी छटाई के लिए निष्ठुरता के साथ सामाजिक दायित्वों की भावना को जगाना। जिस प्रकार प्रकृति पहले से अस्तित्व में आए जीवों के रख-रखाव की अपेक्षा जीवों की जाति के विकास के उद्देश्य से संतति के उत्कृष्ट प्रजनन पर अधिक ध्यान केंद्रित करती है, ठीक इसी तरह से इंसानी ज़िंदगी में भी मौजूदा संतानों के कृत्रिम सुधार की चेष्टा कम प्रभावी होती है, क्योंकि मानव स्वभाव के कारण सौ में से निन्यानवे मामलों में सुधार असंभव ही होता है। इसलिए भविष्य के विकास के लिए प्रारंभ से ही बेहतर रास्ते ढूँढने की अधिक आवश्यकता होती है। वियना में अस्तित्व के संघर्ष के दिनों में ही मैंने अच्छी तरह से भांप लिया था कि सभी सामाजिक गतिविधियों का अंत कभी भी केवल भावना के स्तर पर परोपकार के रूप में पर नहीं हो सकता, क्योंकि यह सर्वथा उपहासास्पद और व्यर्थ है। वस्तुतः आर्थिक और सांस्कृतिक जीवन में मौलिक त्रुटियों को भांपकर उन्हें समाप्त करने के तरीके ढूँढने के लिए ही प्रयास किया जाना चाहिए। निश्चित ही यह त्रुटियाँ व्यक्ति के पतन का कारण होती हैं या यही उसे पतन की ओर लाती हैं। राज्य के प्रति श्रमिक वर्गों के व्याप्त शत्रुता को निर्मूल करने के लिए अपरिहार्य साधनों, भले ही वे अत्यंत भयंकर ही क्यों न हो, अप, अपनाने में मुख्य कठिनाइयाँ यह आती है कि इस तत्कालिक परिवर्तन के आंतरिक ध्येय को और कारणों का फैसला करने में अनिश्चितता बनी रहती है। इस अनिश्चितता के कारण मानव की अपराध भावना मिलने लगती है।
प्रत्येक व्यक्ति आज यह जानता है कि यह दुखांत पतन किस कारण हुआ है, परंतु कहने से कतराता है। यह प्रवृत्ति गंभीर और दूरगामी परिणामों के लिए किए जाने वाले सभी प्रयत्नों को बेकार कर देती है, क्योंकि जिन लोगों से यह सब संबंधित है, यदि वे ही डांवाडोल, डरपोक और निरुत्साही हों तो इनकी रक्षा के लिए अनिवार्य उपायों को लागू करना सर्वथा कठिन ही होता है। ऐसी स्थिति में जब व्यक्ति स्वयं अपने दोष की भावना से दब जाता है तो उसकी उसकी अंतर्चेतना और बाहरी शक्ति उसे प्रेरित करती है कि वह परजीवी विकास की सब जड़ें काट दे और उन्हें पूर्णतया निर्मूल कर दे। परंतु ऑस्ट्रियाई राज्य में सामाजिक अधिकारों या सामाजिक कानूनों की कोई प्रथा परंपरा थी ही नहीं। अतः यह स्पष्ट था कि वह बढ़ती हुई बुराइयों को मिटाने में सर्वथा असमर्थ था। मुझे मालूम नहीं कि उस समय वह क्या था जिसने मुझे सबसे अधिक भयभीत किया, परंतु आज मैं समझ गया हूँ कि वह उस समय के मेरे साथियों की आर्थिक दीनता थी, उनके अशिष्ट रीति रिवाज और नैतिक स्तर थे तथा उनकी बौद्धिक संस्कृति का निम्न स्तर होना था। कुछ दयनीय आवारा लोग के मुंह से यह सुनकर, वह जर्मन हो या न हो, उनके लिए एक सा है और वे तो वही प्रसन्न होंगे उन्हें खाने पीने के लिए मिलता है। बुर्जुआ वर्गों के कई बार नैतिक रोष पैदा होता था। वे इस तरह की राष्ट्रीय भावना के अभाव का घोर विरोध करते थे और ऐसी भावनाओं पर उनके दिल बदल जाते थे। परंतु यहाँ एक प्रश्न उठता है कि कितने लोग वास्तव में अपने आप से पूछते हैं कि उनकी अपनी भावनाएँ क्यों बेहतर हैं? उनमें से कितने यह समझते हैं कि इतने उत्कृष्ट राष्ट्र का सदस्य होने का जो उन्हें स्वाभाविक गर्व है, वह उन महानुभावों की परंपरा का परिणाम है जिन्होंने कलात्मक और सांस्कृतिक जीवन के सभी क्षेत्रों में अपनी पितृभूमि और राष्ट्र की महानता के लिए अपने प्राणों की आहुति चढ़ा दी। आज भी कितने लोग महसूस करते हैं कि पितृभूमि पर गर्व का अधिकार इस बात पर निर्भर करता है कि उन सभी क्षेत्रों में उनकी महानता का अधिक से अधिक ज्ञान हो। क्या हमारे बुर्जुआ वर्ग ने कभी सोचा है कि लोगों को इस विषय का ज्ञान कितना कम है, जबकि पितृभूमि के गौरव की भावना को पनपाने की यह एक अनिवार्य और पहली आवश्यकता है?
यह ठीक है कि अन्य देशों में भी स्थिति कुछ ऐसी ही है, लेकिन फिर भी उन देशों में श्रमिक वर्ग राष्ट्रभक्त रहे हैं। यदि ऐसा न भी रहा हो तो भी यह उपेक्षा के दृष्टिकोण को युक्तिसंगत ठहराने का बहाना नहीं हो सकता। सत्य तो यह है कि वास्तव में यह ऐसा नहीं है। उदाहरण के लिए फ्रांसीसी लोगों के संदर्भ में जिसे हम अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा कहते हैं, विचार किया जाता तो पता चलेगा कि संस्कृति के जिन क्षेत्रों में फ्रांस की महानता की अत्यधिक ख्याति है या जिसे फ्रांसीसी सभ्यता कहा जाता है, फ्रांसीसी बालक को उस सभ्यता के शुद्धतः वस्तुनिष्ठ सिद्धांतों की शिक्षा नहीं दी जाती, अपितु देश की राजनीतिक और सांस्कृतिक महानता के महत्व की जानकारी उतने ही आत्मनिष्ठ तरीके से दी जाती है जितनी कि कोई उसकी कल्पना कर सकता है। इस प्रकार की शिक्षा को विस्तृत परिप्रेक्ष्यों में सामान्य विचारों तक ही सीमित रख सीमित रखना पड़ेगा और आवश्यकता पड़ने पर बार बार मनन करने के लोगों की स्मृतियों एवं भावनाओं पर उसे गहराई से अंकित करना पड़ेगा। सत्य तो यह है कि हम केवल अपने मामले में इस संस्कृति के विलोपन के नकारात्मक पापों के ही दोषी नहीं हैं, बल्कि निश्चित ही कुछ व्यक्तियों को सौभाग्य से भ्रष्ट करने के भी इस प्रकार दोषी हैं, जिस प्रकार चूहे जो जहाँ हमारी अर्थव्यवस्था को विस्मय करते हैं, वहीं सामान्य जनों के संकट और दरिद्रता से सुरक्षित दिलों और दिमागों को भी थोड़ा सा कुतर देते हैं। पाठक निम्नलिखित विधि से इस तथ्य की कल्पना करने का कष्ट करें तो बात स्पष्ट हो जाएगी। एक तहखाने में आवास है और उस आवास में दो गीले कमरे हैं। इन कमरों में एक मजदूर और उसका परिवार कुल मिलाकर सात लोग रहते हैं। हम कल्पना करते हैं कि उसमें एक बालक तीन वर्ष का है। इस आयु में बच्चे उन पहले प्रभावों के प्रति विशेष सचेत रहते हैं जिनके संपर्क में वे आते हैं। प्रारंभिक वर्षों में गृहीत प्रभाव अत्यधिक मेधावी लोगों की याद में काफ़ी आयु तक अंकित रहते हैं। यदि यह स्पष्ट है कि उन कमरों की तंगी और उनमें जमा भीड़ सुखद मन स्थिति के लिए अनुकूल नहीं है। इस तरह के वातावरण में कलह और मारपीट का होना स्वाभाविक है। इन लोगों के संबंध में यह नहीं कहा जा सकता कि ये लोग एक दूसरे से अलग हो सकते हैं।
वहाँ घर में थोड़ी बहुत गलतफहमी पैदा हो भी जाए तो वह कुछ देर में अपने आप दूर हो जाती है, परंतु तंग आवासों की घुटन तो निरंतर झगड़ों का कारण बन जाती है। जहाँ तक बच्चों का संबंध है, वे अपेक्षाकृत अधिक सहनशील होते हैं। ऐसे हालात में वे एक दूसरे से हमेशा लड़ते झगड़ते अवश्य रहते हैं, परंतु वे शीघ्र और पूरी तरह से झगड़ों को भूल जाते हैं। इसके विपरीत जब माता पिता प्रतिदिन झगड़ते हैं और यह नोकझोंक अक्सर ऐसी तीव्रता पर उतर आती है कि जिसे सहन करना अनुमान से भी बाहर हो जाता है, तो ऐसी घटनाओं के प्रभाव बच्चों के ऊपर स्पष्ट रूप से दिखने लगते हैं। ऐसे वातावरण को तथा प्रतिरोध से उत्पन्न होने वाली परिस्थितियों को जब बच्चा शराब के नशे में उत्पन्न अपने क्रोधी पिता को माता के शारीरिक रूप से पीटते और उसके साथ दुर्व्यवहार करते देखता है तो छह वर्ष का भोला भाला बालक इन घृणित घटनाओं को कैसे भूल सकता है, जबकि वयस्क भी इसका विरोध करता है, अर्थात अनदेखी नहीं कर पाता। नैतिक विष से दूषित, पेट से भूखा और शैतान दिमाग लिए हुए जब यह बालक नगर की प्राथमिक पाठशाला में जाता है तो बड़ी कठिनाई से ही कुछ लिखना पढ़ना सीख पाता है। घर में न पढ़ लिखने की सुविधा है और न ही वातावरण है। घर में तो इसके विपरीत होता है। पिता और माता अध्यापक और पाठशाला के बारे में बड़े निंदित भाव से बातचीत करते हैं। वे अपनी संतान को कोई अच्छी सीख देने की बजाय अध्यापकों का अपमान करने में अधिक रुचि लेते हैं। जो कुछ बालक घर पर सुनता है उससे उसमें अच्छे इंसान का सम्मान करने की भावना उत्पन्न ही नहीं हो पाती। यहाँ तो संपूर्ण मानव स्वभाव के संबंध में कुछ भी अच्छा नहीं कहा जा सकता। यहाँ तक कि स्कूल में, स्कूल से सरकार तक प्रत्येक संस्था को गाली दी जाती है। धर्म और नीतियों की चर्चा भले ही होती हो या राज्य और सामाजिक व्यवस्था की बात भी होती हो, परंतु इस सबसे कोई अंतर नहीं पड़ता, क्योंकि वहाँ तो सबका उपहास ही किया जाता है। जब चौदह वर्ष का बालक पाठशाला छोड़ता है तो यह कहना कठिन हो जाता है कि उसके चरित्र की कौन सी असाधारण विशेषताएं पनपी हैं, जिसे सच्चे ज्ञान तथा नैतिकता की जन्मघुट्टी में ही अविश्वास, अज्ञान तथा निंदित निर्लज्जता का ही शिक्षा दी गई हो। उसके चरित्र में किन्हीं गुणों को पनपने की संभावना कैसे की जा सकती है? ऐसे व्यक्ति की जिंदगी में क्या रुचि हो सकती है जिसके लिए जीवन में कुछ भी अच्छा नहीं है, जिसने कभी अच्छा अनुभव नहीं किया, बल्कि इसके विपरीत वह मनुष्य के जीवन के निम्नतम स्तर से ही परिचित हो आया हो।
फलतः तीन वर्ष का बालक पंद्रह वर्ष की आयु तक पहुंचकर सत्ता के सभी रूपों को गालियाँ देने का आदी हो जाता है। नैतिकता के नाम पर वह केवल तुच्छता और नीचता से ही परिचित हो रहा है। वह उन सभी परिस्थितियों से अपरिचित रहता है जो उसके विचारों को उच्च बना सकती है। मानवता का यह गंदा नमूना जब जीवन की पाठशाला में प्रवेश करता है तो वह उसी तरह की ज़िंदगी बसर करता है जैसे उसके पिता उसके लिए बचपन में उदाहरण के रूप में छोड़ गए थे। वह आवारा घूमता है और मन मर्जी घर आता है। अब तो वह उस निराश व्यक्ति को भी गाली देता है जिसने उसे जन्म दिया था। वह भगवान और दुनिया को कोसता है और तब से उसे युवकों के लिए सुधार गृह, हाउस ऑफ करेक्शन में बंद कर दिया जाता है। वहाँ उस पर आखिरी रंग चढ़ता है। उसके बुजुर्गा साथी उसके देशभक्ति के उत्साह के अभाव पर चकित होते हैं। आश्चर्य तो इस बात का है कि बुजुर्गा लोग नाट्यशालाओं, सिनेमाघरों, घटिया पत्रिकाओं और अश्लील पुस्तकों के द्वारा दिन प्रतिदिन लोगों तक पहुँचते जहर को देखते हैं और फिर भी वे सामान्य जनों के निंदित दैनिक निंदित नैतिक स्तरों पर और राष्ट्रीयता के प्रति उनकी उदासीनता पर चकित होते हैं। व्यक्ति की पूर्व शिक्षा को छोड़ भी दिया जाए तब भी यह गंदा सिनेमा और निकृष्ट प्रेस तथा इस तरह के अन्याय साधन क्या उसमें राष्ट्रभक्ति का संचार कर सकते हैं? मुझे वह सभी पूरी तरह से समझ आ गया जिसकी मुझे पहले जानकारी नहीं थी। मेरी समझ का निष्कर्ष था, स्वस्थ सामाजिक परिस्थितियों की स्थापना के लिए लोगों में राष्ट्रीयता के संचार का प्रश्न सबसे प्रथम और सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। इससे एक ऐसा आधार तैयार होता है जो व्यक्ति के प्रशिक्षण के लिए अनिवार्य है। परिवार में पालन पोषण की अवधि में और पाठशाला में शिक्षा प्राप्ति के समय में जब व्यक्ति में देश की संस्कृति और आर्थिक प्रगति देश की महानता के भाव को जागृत कर देती है, तब और केवल तब उसे ऐसे देश का नागरिक होने का गर्व अनुभव होता है। कोई भी व्यक्ति केवल उस वस्तु के लिए लड़ सकता है जिससे वह प्रेम करता है।